हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और ये वीडियो थोड़ी सी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और बहुत इंपॉर्टेंट भी होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लेना। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि भाई मेरे 10 से 15 व्यूज़ आ रहे हैं लेकिन मैं फिर भी खुश हूँ। उस खुश होने का राज यही है कि क्योंकि भाई जब कोई इंसान लॉन्ग टाइम के लिए काम करता है ना भाई, तो फिर वो ये नहीं देखता कि भाई मेरे व्यूज़ कितने आ रहे हैं। यह है कि बस कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ठीक है। तीन चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी है अपने करियर के अंदर। जिस जिस भी चीज़ की हम शुरुआत करते हैं ना भाई, कोई भी काम हम कर रहे हैं, चाहे वो किसी टाइप का काम है या कोई बिजनेस है, तो भाई तीन चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी हैं। सबसे पहले तो भाई कंसिस्टेंसी, उसके बाद यूनिकनेस। मतलब कंसिस्टेंसी का मतलब यह है कि आपको रेगुलर मतलब कंटिन्यूस काम करना है। आपके पास किसी तरह के भी हालात आएँ, वही बात हो गई ना भाई, व्यूज़ चाहे 10 आएँ या 50 आएँ या 100 आएँ या 1000 आएँ, आपको डिमोटिवेट नहीं होना है और आपको कंसिस्टेंसी से वर्क करते रहना है। वही बंदा कामयाब होता है भाई जो इन सब से गुजर के, इन सबको पार करके आगे नेक्स्ट कदम बढ़ाए अपना, ठीक है। तो कंसिस्टेंसी हो गई और दूसरा हो गया यूनिकनेस। मतलब जिस फील्ड में हम काम कर रहे हैं, जैसे मानने की बात है मेरा टेक्निकल चैनल है और भी बहुत लोग टेक्निकल चैनल्स रन कर रहे हैं अपना, तो भाई मेरे पास कब आएंगी ऑडियंस? जब मेरे कंटेंट में यूनिकनेस होगी, जब मेरा कंटेंट उनसे बेहतर होगा हर चीज़ में, मतलब चाहे वीडियो, चाहे कैमरे क्वालिटी बात करूं या एडिटिंग की बात करूं या कंटेंट की बात करूं, तो भाई यूनिकनेस होना बहुत ज़रूरी है जो भी हम काम कर रहे हैं या जिस भी निश पर काम कर रहे हैं उस फील्ड के अंदर, ठीक है। तो भाई तीसरा है पेशेंस। तो भाई पेशेंस भी होना बहुत ज़रूरी है। हम जब भी हम कोई भी काम करते हैं, किसी भी काम की हम शुरुआत करते हैं, चाहे हमारा बिजनेस हो या यूट्यूब चैनल हो या कोई भी हम वर्क करते हैं, भाई स्टार्टिंग में एकदम से हम आसमान नहीं छू पाते, ठीक है। धीरे धीरे ही हमें मतलब पेड़ियाँ चढ़नी पड़ती हैं, क्योंकि हम एक साथ एक 10 पेड़ी पार नहीं कर सकते। हमें पहले एक पार करनी पड़ेगी, उसके बाद 2, फिर 3, फिर 4, फिर 5, इस तरह से हमें 10 पेड़ी पार करनी होती हैं, ठीक है। भाई जो मतलब एक साथ 10 पेड़ी चढ़ने की कोशिश करते हैं ना भाई, वो जल्दी गिर जाते हैं नीचे। आपने देखा भी होगा अपनी लाइफ के अंदर, जो एकदम चढ़ते हुए आपको नज़र आते हैं ना कि भाई कितनी जल्दी चढ़ गया यार, वो एकदम गिर भी जाते हैं, ठीक है। और अगर आप धीरे धीरे वर्क करोगे अपने चैनल पे, पेशेंस के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ, यूनिकनेस के साथ, तो भाई आपको भाई एटलीस्ट कम से कम आपको 5 से 6 महीना तो कंटिन्यू वर्क करना पड़ेगा यूट्यूब पे, तब जाके आपको कुछ दिखेगा, तब जाके आप समझोगे कि हाँ भाई यूट्यूब पर एकदम नई सक्सेस मिलती हमें, मतलब पेशेंस होना चाहिए। जब आपसे कोई पूछेगा ना कि भाई आपने इतनी जल्दी कैसा चैनल ग्रो किया, तो जब आप उनको बताओगे ना कि हाँ भाई मैंने इतनी मेहनत करी है, क्योंकि भाई इंसान जब एकदम दिखता है ना भाई चढ़ता हुआ कि यार कितनी जल्दी से उठ गया यार भाई, ये कितनी जल्दी चैनल चल गया भाई, लेकिन उसके पीछे की मेहनत नहीं देखता भाई कोई। जब उसके पीछे की मेहनत देखोगे ना आप, तब आपको पता चलेगा भाई। क्योंकि अभी हम हमारा स्टार्टिंग में हमारा चैनल्स है, तो हम क्या सोचते हैं यार वो हमसे ज़्यादा कितने अच्छे व्यूज़ ला रहा है, उसका कंटेंट भी इतना अच्छा नहीं है, हम उससे अच्छा कंटेंट बना रहे हैं। लेकिन नहीं भाई, उसने पीछे बहुत मेहनत करी है भाई। अगर आप उसकी केस स्टडी करोगे ना, जिसको जो भी आपको लग रहा है कि भाई ये बहुत जल्दी उठा है, तो भाई आपको पता चल जाएगा ठीक है। और हकीकत में तो तब पता चलता है जब इंसान खुद करता है भाई। हम अब खुद कर रहे हैं, हमें पता चल रहा है कि भाई कितनी मेहनत करनी पड़ती है, और हमारे अंदर पेशेंस भी है, और हमें कहीं ना कहीं, मेरे को तो भाई लॉन्ग टर्म वर्क करना है भाई यूट्यूब पे, इस वजह से मैं ये मैटर, मतलब मेरे माइंड में ये चीज़ नहीं आती यार इतने कम व्यूज़ आ गए भाई या डिमोटिवेट हो गया, क्योंकि जब लॉन्ग टाइम किसी चीज़ में वर्क करना होता है ना भाई, तो ये सब चीज़ें बिल्कुल ही माइंड से ऑटोमेटिकली भाग जाती हैं, ठीक है। तो अगर आपको भी मतलब अगर आपके भी 10 से 15 व्यूज़ आ रहे हैं तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर टेंशन आप जब लोगे जब आप सोच रहे हो कि भाई बस मैं तो एक साल के अंदर अंदर बस यूट्यूब पे पैसा वैसा कमाऊंगा और छोड़ दूंगा, या 6 महीने तक यूट्यूब पर वर्क करूँगा और छोड़ दूंगा। लेकिन ये यूट्यूब ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है भाई। यूट्यूब पर वही लोग कामयाब होते हैं जो रेगुलर वर्क करते हैं और जिनका एक प्लान होता है कि हाँ भाई मेरे को एक साल के अंदर ये 6 महीने के अंदर यूट्यूब को यहाँ से यहाँ लेके जाना है, कहीं एक अपना नाम करना है यूट्यूब के अंदर, वही लोग यूट्यूब में कामयाब होते हैं भाई। तो अगर आपके भी 10 से 15 व्यूज़ आ रहे हैं और आप टेंशन ले रहे हो तो भाई मत लो। अगर आप वाकई में यूट्यूब पे एक अच्छा नाम कमाना चाहते हो, एक नेम एंड फेम और एक अर्न करना चाहते हो अच्छा खासा, तो भाई ये कभी भी मत लाना अपने माइंड के अंदर कि भाई मेरे इतने कम व्यूज़ आ रहे हैं। इस चीज़ को लेकर के कभी डिमोटिवेट ना होना भाई, अगर आपको यूट्यूब पर वर्क करना है लॉन्ग टाइम तक, ठीक है। नहीं तो भाई बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास छोड़ने के, बहुत सारे बहाने हैं यूट्यूब के। यार मुझसे एडिटिंग नहीं आती, यार मुझसे थंबनेल नहीं बन रहा, यार मुझसे स्क्रिप्टिंग नहीं हो रही है, यार मेरे पास अच्छी लाइट नहीं है, भाई बहुत सारे बहाने हैं यूट्यूब छोड़ने के। और भाई यूट्यूब ने जिसने एक बार ठान लिया ना कि भाई मेरे पास सिर्फ मोबाइल है बाकी और कुछ नहीं है, भाई करने वाले तो भाई वो भी उसमें भी सक्सेस हो जाते हैं भाई। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं यार, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, थोड़ी सी मोटिवेशन की बातें अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगी है तो फिर इसको लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.